हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पर। आज के इस टॉपिक पे हम आपके लिए लेकर के आए हैं माइक्रो इकोनॉमिक्स का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, जो कि बेसिक के थ्रू देखा जाए या बेसिक के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इंपॉर्टेंट है। फाइव मार्क्स का क्वेश्चन इस पर आपका कवर किया जा सकता है। ट्वेल्थ की माइक्रो इकोनॉमिक्स, वैसे ही आपके ट्वेल्थ में प्री बोर्ड्स होते हैं, आपके जो है मॉक टेस्ट होते हैं, तो उस लिहाजे से भी आपका ये टॉपिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो प्लीज़ इसको अच्छे से करके जाइएगा, एग्जाम में एटलीस्ट फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आपका इसका बन सकता है। आज का topic product possibility curve start करने से पहले अगर चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए and do not forget to click on the bell icon. Bell icon पे प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में आने वाली जितनी भी लेटेस्ट वीडियो होंगी उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रोडक्ट Possibility Curve। जैसा कि इसका नाम सबसे पहले कहता है, प्रोडक्शन का जो पॉसिबिलिटी है या प्रोडक्ट की जो पॉसिबिलिटी है उसका कर्व। कर्व तब बनेगा जब हमारे पास एक डाटा अवेलेबल हो जाएगा, किस चीज़ से लेकर के, प्रोडक्शन की पॉसिबिलिटी से लेकर के। प्रोडक्शन की पॉसिबिलिटी यानी कि ऐसी संभावना जो मेरे पास रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, जितने भी रिसोर्सेज मेरे पास अवेलेबल हैं, अगर मैं उन सारे रिसोर्सेज को लगा देती हूँ तो मैं कौन से प्रोडक्ट की कितनी जो है प्रोडक्शन कर पाऊँगी, कौन से प्रोडक्ट का कितना प्रोडक्शन कर पाऊँगी, उसको फाइनल गुड्स तक जो है पहुँचा पाऊँगी। ये जान के एक आप डाटा बनाते हो एंड then उसको एक कर्व में जो है कन्वर्ट करते हो, जो आपका प्रोडक्ट Possibility Curve कहलाता है। Now let's start. Production possibility या प्रोडक्ट पॉसिबिलिटी हम यहाँ पे बोल रहे हैं, आप उसको नॉर्मली प्रोडक्शन Possibility Curve ही बोलेंगे, जिसको शॉर्ट में पीपीसी भी कहा जाता है। अब प्रोडक्शन Possibility Curve और यहाँ पे जो दूसरा नाम दिया बोला, जो दिया गया है वो है transformation curve. Transformation curve is a graph that show the different rates of production of two goods that an individual और group can efficiently produce with limited production resources. अब आपके पास क्या है, कुछ लिमिटेड रिसोर्सेज हैं। रिसोर्सेज यानी कि ऐसी चीज़ें जिनके थ्रू आप क्या कर सकते हो, अपना दूसरा प्रोडक्शन कर सकते हो, इसको दूसरा माल बना सकते हो और मार्केट में इसको बेच सकते हो। तो क्या है, रिसोर्सेज यानी कि स्रोत आपके पास है। तो मान लीजिए ये आपके पास कुछ लिमिटेड जो है जो है आपके पास रिसोर्सेज है, इनमें कुछ भी हो सकता है, पैसे हो सकते हैं या कुछ आपकी मशीनरी हो सकती है या आपके पास कच्चा रॉ मटेरियल हो सकता है। तो ये जितना भी रिसोर्सेज आपके पास अवेलेबल हैं, इसके द्वारा आप किसी दो प्रोडक्ट का या जो आपके पास प्रोडक्ट अवेलेबल कराए जा रहे हैं क्वेश्चन में या फिर नॉर्मल, तो उन प्रोडक्ट में आप कितना कितना लगा करके कितना प्रोडक्शन कर सकते हो। मान लो मैं सारा जो है मेरे पास दो यहाँ पे जो है प्रोडक्ट है, मान लीजिए फर्स्ट प्रोडक्ट है मेरे पास क्लोथ, क्लोथ यानी कि कपड़ा, और दूसरा मेरे पास है वीट यानी कि हमारा एग्रीकल्चर से रिलेटेड, खेती से रिलेटेड। तो यहाँ पे एक क्लोथ और एक वीट, और मेरे पास यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कुछ रिसोर्सेज हैं, लिमिटेड रिसोर्सेज हैं। अब मुझे ये देखना है कि इन दोनों में मैं किसमें कितना जो है अपना रिसोर्सेज लगाऊँगी और मुझे कितना कितना जो है प्रोडक्शन में ये कह लीजिए कि कितना प्रोडक्शन मेरा बन के निकलेगा। तो अगर मैं सारा का सारा क्लोथ में लगा दूँगी, सारा रिसोर्सेज, सारा पैसा, सारा जो भी मेरे पास अवेलेबल है, चाहे पैसा है, मशीनरी है या जो भी है, अगर मैं वो सारा का सारा अपना क्लोथ का प्रोडक्शन करने में लगाऊँगी तो मेरे पास जो भी आएगा वो क्लोथ का ही आएगा, मैं वीट का कोई प्रोडक्शन नहीं कर पाऊँगी। वहीं पर अगर आगे चलें तो मैं क्या करती हूँ कि कुछ रिसोर्सेज, मैं कहती हूँ कुछ रिसोर्सेज हम करते हैं वीट को प्रोड्यूस करने में और बाकी जो बचा है वो क्लोथ को क्लोथ को प्रोड्यूस करने में। तो यहाँ पे जो पहला प्रोडक्शन हम कर रहे थे उससे कम हो जाएगा मेरा प्रोडक्शन। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो मेरे रिसोर्सेज हैं वो भी कम हो गए हैं। मेरे रिसोर्सेज कम हो गए हैं तो ऑब्वियसली क्लोथ का जो प्रोडक्शन पहले मैं कर रही थी सारा रिसोर्सेज लगा करके उससे कम हो जाएगा। और वीट जो बिल्कुल नहीं हो रहा था मेरा प्रोडक्शन, क्योंकि सारा रिसोर्सेज हमने क्लोथ की तरफ शिफ्ट कर रखा था, तो इसीलिए अब वीट का थोड़ा सा जो है यहाँ पे बढ़ जाएगा, थोड़ा सा यहाँ पे बढ़ जाएगा, बल्कि शून्य नहीं होगा। सेम ऐसे सिचुएशन में चलता रहेगा। और जब मैं क्लोथ का प्रोडक्शन बिल्कुल रोक दूंगी तो जितना भी प्रोडक्शन होगा वो मेरा वीट का होगा। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये प्रोडक्ट की पॉसिबिलिटी दिखा रहा है कि जितने भी आपके पास लिमिटेड रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, आपको अगर आप जो है यूज़ करते हो तो आपके दो कौन से ऐसे प्रोडक्ट्स, जो भी प्रोडक्ट्स हैं उनमें आप कितनी जो है प्रोडक्शन कर पाओगे, कितनी पॉसिबिलिटी है उसके प्रोडक्शन की। सो, एक बार दोबारा इसको पढ़ते हैं इस लाइन को ताकि आपको और अच्छे से समझ आए। अब प्रोडक्शन Possibility Curve जिसको हम PPC भी कहते हैं, और ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन कर्व यानी ट्रांसफॉर्म करना, किसी एक चीज़ को दूसरी चीज़ में उसको ट्रांसफ़र करना, ट्रांसफॉर्म करना। कहते हैं ना यार तुम तो बड़ी ट्रांसफॉर्म हो गई हो, पहले किसी बहनजी टाइप लगती थी, अब कैसे सही आ, मतलब बढ़िया लग रही हो टाइप्स, तो क्या कहते हैं हम ट्रांसफॉर्म हो गए हो आप, मतलब अच्छे हो गए हो, बट या फिर ये कह लीजिए अपग्रेड हो गए हो, या फिर एक तरीके से जो है पहले जैसे थे उससे थोड़ा बदल गए हो, एकदम अलग हो गए हो, ठीक है। Is a graph that show the different rates of production. क्या बोला गया है, एक ग्राफ होता है जो कि दिखाता है, दर्शाता है आपके डिफरेंट रेट ऑफ प्रोडक्शन, आपके प्रोडक्शन के अलग अलग रेट को, जो कि क्या होते हैं rate of production of two goods, दो गुड्स के बीच में that an individual और ग्रुप can effectively produce, जो कि क्या है कोई भी एक अकेला व्यक्ति या पूरा एक ग्रुप जो भी काम कर रहा है उसको इफेक्टिवली प्रोड्यूस कर सकता है अपने लिमिटेड प्रोडक्शन के रिसोर्सेज से। तो ये आपकी बात हुई क्लोथ्स एंड वीट का एक एग्जाम्पल लेकर के। अब देखिए एक क्या करते हैं, यहीं पे हमने पूरा एक चार्ट बनाया हुआ है, पहले इसको डिस्कस करते हैं, then we will move to the production possibility curve. देखिए ये टेबल है जहाँ पे दिखाया गया है कि आपकी पांच पॉसिबिलिटी बनी है, जिसको हमने नाम दे दिया A B C D E N F. ये हमारी पांच पॉसिबिलिटी हमने निकाल कर ये रख दी। अब हम बात करते हैं कि अगर हम सिर्फ क्लोथ का प्रोडक्शन करें, मेरे पास जितना भी रिसोर्सेज है अगर मैं वो सारा जो है सॉरी यहाँ पे हमने उल्टा बोल दिया, अगर मैं वीट के प्रोडक्शन में लगा दूँ, अगर मैं सारा का सारा वीट के प्रोडक्शन में लगा दूँ तो क्लोथ में मुझे क्या होगा, ज़ीरो, शून्य प्रोडक्शन होगा, क्योंकि मेरे पास कुछ उसमें डालने के लिए है ही नहीं, सारा वीट में जा रहा है। वहीं अगर बी की तरफ जाऊँ तो मैंने क्या किया, अब क्लोथ का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए, प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करने के लिए थोड़े से रिसोर्सेज वहाँ कर दिए, तो अब क्या हुआ, वीट में जो है उसमें कमी आ गई, उसमें उसके प्रोडक्शन में कमी आ गई। दोबारा वीट के प्रोडक्शन में कमी आई क्योंकि वो हमने क्लोथ में बढ़ा दिया। अगेन उसमें कमी आई तो हमारा जो है क्लोथ का बढ़ गया, अगेन उसमें कमी आई फिर ये बढ़ गया। एक टाइम ऐसा आया जहाँ पे वीट का हमने बिल्कुल बंद कर दिया, शून्य कर दिया, तो जितना भी प्रोडक्शन हुआ वो क्लोथ का हुआ। अब बात करते हैं अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, जो कि इसी में हमने थोड़ा सा समझाने की कोशिश की है। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या होती है कि जब आप एक चीज़ को जो है ध्यान में नहीं, एक चीज़ की जगह दूसरे अल्टरनेटिव को चूज़ करते हो तो आप कुछ ना कुछ खो रहे होते हो। आप एक देखो, आपके पास कोई भी ऑप्शंस अवेलेबल हो, चाहे कुछ अच्छा हो चाहे कुछ बुरा हो, ठीक है, ए है एक, ये बी है। अगर आप बी ऑप्शन की तरफ जाओगे तो आपकी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या है, आपको कौन सी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जा, जो है जा रही है वो है ए, यानी आप ए को भी ले सकते थे, ठीक है, आपके पास पूरी अपॉर्चुनिटी थी, पर आपको क्या करना पड़ा, बी को चूज़ करने के लिए आपको इस ए को खोना पड़ा, ठीक है, ए को खोना पड़ा। तो ऐसा हमेशा होता है, लाइफ में भी होता है, जैसे हमें किसी चीज़ को पाना होता है तो हमें किसी अदर किसी चीज़ को हमें खोना पड़ता है। तो वो क्या है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, कि जिस चीज़ को हम चाह रहे हैं या ले रहे हैं उसके बदले में हमें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमें छोड़नी पड़ रही हैं, तो वो क्या है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है। अब चाहे वो आपने आगे जाके पता चले कि वो अच्छी नहीं थी या बुरी थी या वट जो भी निकले, ठीक है, तो यहाँ पे आपकी बनती है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कि एक चीज़ को जब आपने बढ़ाया या यहाँ पे आपने एक क्लोथ को बढ़ाया तो आपको वीट का पार्ट छोड़ना पड़ा, तो यहाँ पे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कितनी बनी, वन, ठीक है, यहाँ पे कितनी बनी, टू, यहाँ पे कितनी बनी, थ्री, ठीक है, कितना कम करना पड़ा आपको, तीन, तब जाकर के आपकी क्या हुई, क्लोथ की बढ़ी, तो आपको कितना छोड़ना पड़ा, तीन छोड़ना पड़ा। तो ये बनती है आपकी opportunity cost. Now come to the curve of your production possibility का ये टेबल का। अब यहाँ पे आप देखो तो हमने एक जगह लिखा है आपका एक प्रोडक्ट जो कि हमने लिया है वीट, एंड दूसरी जगह यहाँ पे हमने जो है वो लिया है क्लोथ, यानी कि दूसरा प्रोडक्ट। अब यहाँ पे देखो आप, जब हम वीट का प्रोडक्शन कर रहे हैं फिफ्टीन, तो हमारा वीट जो क्लोथ है वो बिल्कुल ज़ीरो है, ठीक है। वीट का जब हम यहाँ पे मेरे ख्याल से एक सेकेंड आप होल्ड रखिएगा, वीट का आप जब प्रोडक्शन कर रहे हैं फिफ्टीन, तो क्लोथ का आपका जो है वो ज़ीरो है, ठीक है। यहाँ पे आपका बन गया एक पॉइंट, एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट आपका बनता है जब आपने वीट का प्रोडक्शन किया फोर्टीन, वीट का प्रोडक्शन किया फोर्टीन और यहाँ पे क्लोथ का प्रोडक्शन कितना किया वन, तो यहाँ पे आपका जो है दूसरी पॉसिबिलिटी बनी जो कि है बी। तो ये ए है, यहाँ पे ए पॉइंट, ये आपका बी है। Now come to the C point, जहाँ पे आपने क्या किया, वीट का प्रोडक्शन किया बारह, वीट का प्रोडक्शन किया बारह और यहीं पे आपका जो है क्लोथ का प्रोडक्शन आया टू। तो this is your पॉइंट थ्री, यहाँ पे आपका जो है पॉइंट थ्री है या पॉसिबिलिटी थर्ड है, सी है पॉसिबिलिटी, यहाँ पे आपकी तीसरी possibility. Now come to the fourth possibility जो कि आपकी है डी, जहाँ पे आपका क्लोथ जो है वो थ्री के प्रोडक्शन पे है और आपका जो है वीट जो है वो नाइन के प्रोडक्शन पे है। तो जहाँ पे ये दोनों मिले वो यहाँ पे आपका पॉइंट बन गया, that is your D. Now E, E में भी सेम आप आ जाइए, फोर है आपका, आपकी क्लोथ का फोर एंड आपकी वीट का फाइव, तो यहाँ पे आपकी बन गई possibility E. Now come to the F, F पे क्या हुआ, जब आप पूरा क्लोथ में यूज़ कर रहे हो तो आपकी जो है वीट ज़ीरो हो गया, तो यहाँ पे फाइव एंड ज़ीरो। अब आप इन पॉइंट्स को मिला करके जाओगे तो ये आपका बन जाएगा एक कर्व में, जो कि आपका कहलाएगा प्रोडक्शन Possibility Curve. यानी कि जो आपका प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी का आपके पास टेबल मिला था, that if you will convert it into a curve that will be called, uh, called your production Possibility Curve. तो ये थी आज की हमारी वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया about your production Possibility Curve. अगर अच्छी लगी हो तो please do not forget to share it with your friends and do not forget to subscribe our channel. और हम और ज़्यादा आपकी वीडियो अच्छी सी लेके आते रहेंगे बीकॉम के लिए, आपके ट्वेल्थ के लिए। अगर आप चाहते हैं हम किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर वीडियो बनाएं, so please you guys can suggest us. If you guys want to follow us on Telegram, you can go and search there Commerce Topper. यही लोगो जो हमारे, अ, यूट्यूब चैनल पे है आपको वो लोगो मिल जाएगा, ठीक है। आप वहाँ पे भी हमें जो है ज्वाइन कर सकते हैं। You guys can take a screenshot of this ताकि आपको जो है अगर प्रिपरेशन करनी हो तो ये, इट, अ, ये आपकी हेल्प करे। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अगले टॉपिक के साथ।